कक्षा ग्यारह इतिहास की कक्षा में बच्चों आपका स्वागत है। विश्व इतिहास के कुछ विषय, अनुभाग एक, प्रारंभिक समाज, चैप्टर एक, समय की शुरुआत से प्रश्न उत्तर की श्रृंखला हम शुरू कर रहे हैं। सभी विद्यार्थियों ध्यान से प्रश्नों को सुनिएगा और आगे बढ़िएगा। आइए विद्यार्थियों प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या एक, जीवाश्म किसे कहते हैं? जीवाश्म अत्यंत पुराने पौधे, जानवर या मानव के अवशेष होते हैं जो एक पत्थर के रूप में बदलकर चट्टान में समा जाते हैं तथा फिर लाखों वर्ष तक सुरक्षित रहते हैं। प्रश्न दो, हमें किस साक्ष्य से ज्ञात होता है कि मानव का विकास क्रमिक रूप से हुआ? उत्तर, मानव का विकास क्रमिक रूप से हुआ इस बात का साक्ष्य हमें मानव की उन प्रजातियों के जीवाश्मों से मिलता है जो अब लुप्त हो चुकी है। प्रश्न संख्या तीन, जीवाश्मों की तिथि का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है? उत्तर, जीवाश्मों की तिथि का निर्धारण प्रत्यक्ष रासायनिक विश्लेषण द्वारा या उन परतों अथवा तलछटों के काल का परोक्ष रूप से निर्धारण करके किया जाता है जिनमें वे दबे हुए पाए जाते हैं। प्रश्न चार, आदिकालीन मानव की जानकारी में सहायक तत्वों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, मानव के जीवाश्म पत्थर के औजार तथा चित्रकारियों जैसे तत्व आदिकालीन मानव की जानकारी में सहायक सिद्ध होते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, चार्ल्स डार्विन ने किस पुस्तक की रचना की थी? यह कब प्रकाशित हुई? उत्तर, चार्ल्स डार्विन ने on the origin of species नामक पुस्तक की रचना की थी। यह पुस्तक 24 नवंबर अठारह सौ उनसठ को प्रकाशित हुई। प्रश्न संख्या छः, मानव के विकास के संबंध में चार्ल्स डार्विन ने क्या खोज की थी? उत्तर, मानव के विकास के संबंध में डार्विन ने यह तर्क दिया कि मानव का विकास बहुत समय पहले जानवरों से ही क्रमिक रूप में हुआ है। प्रश्न संख्या सात, स्तनपायी प्राणियों की प्राइमेट नामक श्रेणी का उद्भव कहाँ और कब हुआ? उत्तर, स्तनपायी श्रेणियों की प्राइमेट श्रेणी का उद्भव एशिया तथा अफ्रीका में 360 लाख साल पहले हुआ था। प्रश्न संख्या आठ, प्राइमेट से क्या अभिप्राय है? उत्तर, प्राइमेट्स स्तनपायी प्राणियों के एक बड़े समूह के अंतर्गत एक उपसमूह है जिसमें वानर, लंगूर तथा मानव सम्मिलित हैं। प्रश्न संख्या नौ, होमिनाइड किसे कहते हैं? इनका उद्भव कैसे हुआ? उत्तर, लगभग 240 लाख वर्ष पूर्व प्राइमेट श्रेणी में एक उपसमूह उत्पन्न हुआ जिसे होमिनाइड कहते हैं। इस उपसमूह में वानर शामिल थे। प्रश्न संख्या दस, होमिनिड प्राणियों के अफ्रीका में उद्भव होने के दो साक्ष्य दीजिए। उत्तर, अफ्रीकी वानरों का समूह होमिनिडों से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है। सबसे प्राचीन होमिनिड जीवाश्म पूर्वी अफ्रीका में पाए गए हैं। प्रश्न ग्यारह, होमिनिडों की तीन प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। उत्तर, होमिनिडों के मस्तिष्क का आकार बड़ा होता है। ये पैरों के बल सीधे खड़े हो सकते हैं। ये दोनों पैरों के बल चलते हैं। प्रश्न बारह, ऑस्ट्रेलोपिथिकस तथा होमो के बीच अंतर बताइए। उत्तर, ऑस्ट्रेलोपिथिकस के मस्तिष्क का आकार होमो की अपेक्षा बड़ा होता है, जबड़े अधिक भारी होते हैं तथा दांत भी अधिक बड़े होते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, आस्ट्रेलोपिथिकस शब्द की उत्पत्ति किस प्रकार हुई है? उत्तर, आस्ट्रेलोपिथिकस शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द आस्ट्रिल अर्थात दक्षिणी तथा यूनानी भाषा के शब्द पिथिकस अर्थात वानर से मिलकर हुई है। प्रश्न संख्या चौदह, पृथ्वी पर मानव जैसे प्राणियों का प्रादुर्भाव कब हुआ? उत्तर, संभवतः छप्पन लाख वर्ष पहले पृथ्वी पर मानव जैसे प्राणियों का प्रादुर्भाव हुआ। प्रश्न संख्या पंद्रह, होमिनाइड प्राणियों का उद्भव कब हुआ? उत्तर, होमिनाइड प्राणियों का उद्भव 240 लाख वर्ष पहले हुआ। प्रश्न 16, होमिनाइड प्राणियों का उद्भव कहाँ हुआ था? उत्तर, होमिनाइड प्राणियों का उद्भव अफ्रीका में हुआ था। प्रश्न सत्रह, होमिनिडों की दो प्रमुख शाखाओं का उल्लेख कीजिए। उत्तर, होमिनिडों की दो प्रमुख शाखाएं इस प्रकार है। एक आस्ट्रेलोपिथिकस, दो होमो।
प्रश्न अठारह, आधुनिक मानव द्वारा शिकार करना कब शुरू हुआ? उत्तर, आधुनिक मानव द्वारा शिकार करना लगभग पाँच लाख वर्ष पहले शुरू हुआ। प्रश्न उन्नीस, सबसे पहले किन होमिनिडों ने पत्थर के औजार बनाए थे? उत्तर, संभवतः आस्ट्रेलोपिथिकस ने सबसे पहले पत्थर के औजार बनाए थे। प्रश्न बीस, सिले हुए कपड़ों का सबसे पहला साक्ष्य कितने वर्ष पुराना है? उत्तर, सिले हुए वर्षों का सबसे पहला साक्ष्य इक्कीस हजार वर्ष पुराना है। प्रश्न इक्कीस, अल्टामीरा कहाँ स्थित है? उत्तर, अल्टामीरा स्पेन में स्थित एक गुफा स्थल है। प्रश्न बाईस, अल्टामीरा क्यों प्रसिद्ध है? यहाँ की गुफा की छत पर जानवरों के अनेक चित्र उत्कीर्ण हैं, इसलिए अल्टामीरा प्रसिद्ध है। प्रश्न तेईस, अफ्रीका में पाए जाने वाले एक शिकारी संग्राहक समाज का उल्लेख कीजिए। उत्तर, अफ्रीका में पाए जाने वाले एक शिकारी संग्राहक समाज का उदाहरण कुंगसेन है। प्रश्न चौबीस, होमोसेपियंस से क्या अभिप्राय है? उत्तर, होमोसेपियंस चिंतनशील तथा प्राज्ञ मानव नामक प्रजाति है। प्रश्न पच्चीस, संजाति वृत्त से क्या अभिप्राय है? उत्तर, संजाति वृत्त में समकालीन नृजातीय समूहों का विश्लेषणात्मक अध्ययन होता है। प्रश्न छब्बीस, योजनाबद्ध तरीके से सोच समझकर बड़े स्तनपायी जानवरों का शिकार करने के सबसे पुराने स्पष्ट दो साक्ष्यों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, दो साक्ष्य इस प्रकार हैं। एक, दक्षिण इंग्लैंड में बॉक्स ग्रोव से। दो, जर्मनी में सोनिंजन से। प्रश्न सत्ताईस, यूरोप में मिले सबसे पुराने जीवाश्मों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, यूरोप में मिले सबसे पुराने जीवाश्मों का उदाहरण है होमो हाइडलबर्गेसिस तथा होमो निएंडरथलेसिस। प्रश्न अट्ठाईस, चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम बताइए। उत्तर, चार्ल्स डार्विन की पुस्तक का नाम on the origin of species है। प्रश्न उनतीस, किस उपसमूह में वानर अर्थात एप शामिल थे? उत्तर, होमिनाइड उपसमूह में वानर अर्थात एप शामिल थे। प्रश्न तीस, होमिनिडों का उद्भव कहाँ हुआ था? उत्तर, होमिनिडों का उद्भव अफ्रीका में हुआ था।
प्रश्न इकतीस, गुफाओं, झोपड़ियों में रहने वाले आदि मानव का जीवन पेड़ों पर रहने वाले होमिनिडों के जीवन से किस प्रकार भिन्न था? उत्तर, गुफाओं में रहने वाले लोग वर्षा, तूफान, आंधी, हिंसक जानवरों आदि से सुरक्षित रहते थे, परंतु पेड़ों पर रहने वाले होमिनिड इनसे सुरक्षित नहीं थे। प्रश्न बत्तीस, मनुष्य में औजार बनाने की ऐसी कौन सी विशेषता है जो वानरों में नहीं पाई जाती? उत्तर, शारीरिक तथा स्नायु तंत्रीय अनुकूलनों के कारण मनुष्य हाथ का कुशलतापूर्वक प्रयोग कर सकता है, परंतु जानवर ऐसा नहीं कर सकते। प्रश्न तैंतीस, पत्थर के औजार बनाने तथा उनका प्रयोग किए जाने का सबसे प्राचीन साक्ष्य किन पुरास्थलों से मिलता है? उत्तर, पत्थर के औजार बनाने तथा उनका प्रयोग किए जाने का सबसे प्राचीन साक्ष्य इथियोपिया और केन्या के पुरास्थलों से मिलता है। प्रश्न चौंतीस, फेंक कर मारने वाले भाले के दो लाभकारी उपयोग बताइए। उत्तर, फेंक कर मारने वाले भाले के दो लाभकारी उपयोग इस प्रकार हैं। एक, शिकारी अधिक लंबी दूरी तक भाला फेंकने में सफल हुए। दो, शिकारी हिंसक जानवर से भाले के प्रयोग से अपनी रक्षा कर सकते थे। प्रश्न पैंतीस, छेनी या रुखानी जैसे औजारों की क्या उपयोगिता थी? उत्तर, इन नुकीले ब्लेडों से हड्डी, सींग, हाथी या लकड़ी पर नक्काशी करना अथवा कुरेदना अब संभव हो गया था। प्रश्न छत्तीस, स्वर तंत्र का विकास कब हुआ? इसका संबंध विशेष तौर पर किससे रहा है? उत्तर, स्वर तंत्र का विकास लगभग दो लाख वर्ष पहले हुआ था। इसका संबंध विशेष तौर पर आधुनिक मानव से रहा है। प्रश्न थर्टी सेवन, फ्रांस तथा स्पेन की किन गुफाओं में जानवरों की चित्रकारियां पाई गई है? उत्तर, फ्रांस में स्थित लेस्कॉक्स तथा सोवे की गुफाओं में और स्पेन में स्थित अल्टामिरा की गुफा में जानवरों की चित्रकारियां पाई गई है। क्वेश्चन थर्टी एट, फ्रांस तथा स्पेन की इन गुफाओं में किन जानवरों की चित्रकारियां पाई गई है? उत्तर, फ्रांस तथा स्पेन की इन गुफाओं में घोड़ों, घोड़ों, हिरणों, गेंडों, शेरों, भालुओं, तेंदुओं, लक्कड़बग्घों के चित्र शामिल हैं। क्वेश्चन थर्टी नाइन, हादजा लोग कौन हैं? ये लोग कहाँ रहते हैं? उत्तर, हादजा शिकारियों तथा संग्राहकों का एक छोटा समूह है जो लेक इयासी नामक एक खारे पानी की विभ्रंश घाटी में बनी झील के आसपास रहते हैं।
क्वेश्चन फोर्टी, हादसा लोगों के शिविरों के आकार तथा स्थिति में मौसम के अनुसार परिवर्तन क्यों होता है? उत्तर, हादसा लोगों के शिविरों के आकार तथा स्थिति में परिवर्तन पानी की उपलब्धता के आधार पर होता है। क्वेश्चन फोर्टी वन, होमिनाइड एवं बंदरों में दो अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्तर, होमिनाइड एवं बंदरों में दो अंतर इस प्रकार हैं। एक, होमोनाइडों का शरीर बंदरों से बड़ा होता है, उनकी पूंछ नहीं होती है। होमोनाइडों का विकास धीरे धीरे होता है। क्वेश्चन फोर्टी टू, प्रजाति किसे कहते हैं? उत्तर, प्रजाति जीवों का एक ऐसा समूह है जिसके नर और मादा मिलकर बच्चे उत्पन्न कर सकते हैं और उनके बच्चे भी आगे संतान उत्पन्न करने में समर्थ होते हैं। क्वेश्चन फोर्टी थ्री, होमो शब्द से क्या अभिप्राय है? उत्तर, होमो लैटिन भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ है आदमी। इसमें पुरुष और स्त्री दोनों सम्मिलित हैं। क्वेश्चन फोर्टी फोर, होमो को किन प्रजातियों में बांटा गया है? उत्तर, होमो को तीन प्रजातियों में बांटा गया है। एक, होमो हैबिलिस, दो, होमो एरेक्टस और तीन, होमो sapiens. Question forty five, Homo habilis के जीवाश्म कहाँ से प्राप्त किए गए हैं? उत्तर, होमो हैबिलिस के जीवाश्म इथियोपिया में ओमी और तंजानिया में ओल्डुबई गोर्ज से प्राप्त किए गए हैं। क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, यूरोप में पाए जाने वाले सबसे पुराने जीवाश्मों का उल्लेख कीजिए, ये किस प्रजाति के हैं? उत्तर, यूरोप में प्राप्त सबसे पुराने जीवाश्म होमो हाइडलबर्गेसिस तथा होमो निएंडरथलिसिस के हैं। ये दोनों ही होमो सेपियंस प्रजाति के हैं। क्वेश्चन फोर्टी सेवन, आधुनिक मानव के उद्भव स्थल के बारे में प्रचलित मतों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, आधुनिक मानव के उद्भव स्थल के बारे में प्रचलित मत इस प्रकार हैं। एक, क्षेत्रीय निरंतरता मॉडल के अनुसार अनेक क्षेत्रों से अलग-अलग मनुष्यों की उत्पत्ति हुई। दो, प्रतिस्थापन मॉडल के अनुसार मनुष्य का उद्भव एक ही स्थान अफ्रीका में हुआ। क्वेश्चन फोर्टी एट, आदिकालीन मानव किन तरीकों से अपना भोजन जुटाता था? उत्तर, आदिकालीन मानव कई तरीकों से अपना भोजन जुटाता था, जैसे संग्रहण, शिकार, अपमार्जन तथा मछली पकड़ना। क्वेश्चन फोर्टी नाइन, आदिकालीन मानव की संग्रहण की क्रिया का उल्लेख कीजिए जिससे वह अपना भोजन जुटाता था। उत्तर, आदिकालीन मानव पेड़ पौधों से मिलने वाले खाद्य पदार्थों जैसे बीज, गुठलियों, बेर, फल एवं कंदमूल इकट्ठा करता था।
क्वेश्चन फिफ्टी, आदिकालीन मानव को अपमार्जन या रसदखोरी क्रिया का उल्लेख कीजिए जिसके द्वारा यह अपना भोजन जुटाता था। उत्तर, आदिकालीन मानव उन जानवरों के शवों से मांस मज्जा खुरच कर निकालते थे जो जानवर अपने आप मर जाते थे या किन्हीं अन्य हिंसक पशुओं द्वारा मार दिए जाते थे। क्वेश्चन 51, आदिकालीन मानव की गुफाओं तथा खुले निवास क्षेत्रों के दो साक्ष्यों का उल्लेख कीजिए। उत्तर, आदिकालीन मानव की गुफाओं तथा खुले निवास क्षेत्रों के दो उदाहरण इस प्रकार हैं। एक, दक्षिण फ्रांस में स्थित लजरेट गुफा। दो, दक्षिणी फ्रांस के समुद्र तट पर स्थित टेरा अमाटा में झोंपड़ियाँ। क्वेश्चन 52, फ्रांस और स्पेन की गुफाओं में पाई जाने वाली चित्रकारियों की विवेचना कीजिए। उत्तर, फ्रांस में स्थित लेस कॉक्स तथा सोवे की गुफाओं में और स्पेन में स्थित अल्टामिरा की गुफा में अनेक जानवरों की चित्रकारियाँ प्राप्त हुई है। अल्टामिरा की गुफा की छत पर बनी चित्रकारियों में रंग की बजाय किसी प्रकार की लेई पेस्ट का प्रयोग किया गया है। इन चित्रों का निर्माण तीस हजार से बारह हजार वर्ष पहले के बीच में किया गया था। इन चित्रों में गोरों, घोड़ों, साकिन, हिरणों, मेमथों जो कि विशालकाय जानवर हैं, गेंडों, शेरों, भालुओं, तेंदुओं, लकड़बग्घों और उल्लुओं के चित्र शामिल हैं। इन शिकारियों का संबंध धार्मिक क्रियाओं, रस्मों और जादू टोनों से था। जानवरों का चित्रण इसलिए किया जाता था कि चित्रांकन करने से शिकार में सफलता प्राप्त हो सकती थी। कुछ लोगों का कहना है कि संभवतः ये गुफाएँ संगम स्थल थी जहाँ लोगों के छोटे-छोटे समूह मिलते थे और सामूहिक क्रियाकलाप संपन्न करते थे। संभव है कि यहाँ समूह मिलकर शिकार की योजना बनाते हों अथवा शिकार के तरीकों एवं तकनीकों पर परस्पर चर्चा करते हों। यह भी संभव है कि चित्रकारियों आगे आने वाली पीढ़ियों को इन तकनीकों की जानकारी देने के लिए की गई हो। क्वेश्चन 53, संजाति व्रत से आप क्या समझते हैं? उत्तर, संजाति व्रत में समकालीन नृजातीय समूहों का विश्लेषणात्मक अध्ययन होता है। इसमें उनके रहन सहन, खान पान, आजीविका के साधन, प्रौद्योगिकी आदि की जांच की जाती है। समाज में स्त्री पुरुष की भूमिका, उनके कर्म कांडों, रीति रिवाजों, राजनीतिक संस्थाओं तथा सामाजिक रूढ़ियों का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन 54, मिट्टी के बर्तन बनाने का आविष्कार कब व कैसे संभव हुआ? उत्तर, कृषि के आविष्कार के पश्चात मानव ने एक स्थान पर रहना शुरू कर दिया।
अब उसने अनाज तथा अन्य उपजों को रखने के लिए तथा भोजन पकाने के लिए मिट्टी के बर्तन बनाना शुरू कर दिया। वह उन्हें आग में पकाने लगा। इस प्रकार मानव ने अपने कच्चे बर्तनों को आग में पकाना और उन्हें सुदृढ़ बनाना शुरू कर दिया। क्वेश्चन 55 आदि मानव ने किन कारणों से खेती और पशुचारण का कार्य प्रारंभ किया? उत्तर, आदि मानव ने 10,000 से 4,500 वर्ष पहले खेती तथा पशुचारण का कार्य प्रारंभ किया, जिसके प्रमुख कारण निम्नलिखित थे। एक, लगभग तेरह हजार वर्ष पहले अंतिम हिम युग समाप्त हो गया और उसके साथ ही अपेक्षाकृत अधिक गर्म और नम मौसम का सूत्रपात हुआ। इसके फलस्वरूप जंगली जौ तथा गेहूं की खेती के लिए अनुकूल परिस्थितियां उत्पन्न हो गई। दो, जंगलों तथा घास के मैदानों के विस्तार के साथ साथ भेड़ों, बकरियों, सुअरों, गधों, मवेशियों आदि जानवरों की संख्या भी बढ़ती चली गई। अब लोग ऐसे क्षेत्रों को अधिक पसंद करने लगे जहां जंगलों तथा घास के मैदान और जानवरों की संख्या बहुतायत थी। तीन, अब बड़े बड़े जन समुदाय ऐसे क्षेत्रों में अधिक समय तक लगभग स्थायी रूप से रहने लगे। चार, लोग कुछ क्षेत्रों को अधिक पसंद करते थे, इसलिए वहां भोजन की आपूर्ति को बढ़ाए जाने का दबाव बढ़ने लगा। संभवतः इसी कारण से कुछ विशेष प्रकार के अनाज के पौधे लगाने तथा जानवरों को पालने की प्रक्रिया शुरू हो गई। इस प्रकार जलवायु परिवर्तन, बढ़ती जनसंख्या, कुछ विशेष प्रकार के पौधों और जानवरों की जानकारी और उस पर मनुष्य की निर्भरता आदि अनेक कारणों से आदि मानव ने खेतों तथा पशुधारण की गतिविधियों को शुरू किया। Question 56 question 56 punch blade तकनीक के बारे में आप क्या जानते हैं? उत्तर, पंच ब्लेड तकनीक का वर्णन निम्न अनुसार है। एक, बड़े पत्थर के ऊपरी सिरे को पत्थर के हथौड़े की सहायता से हटाया जाता है। दो, इससे एक चपटी सतह तैयार हो जाती है जिसे प्रहार मंच अर्थात घन कहा जाता है। इसके बाद इस हड्डी पर सींग से बने हुए पंच और हथौड़े की सहायता से प्रहार किया जाता है। इससे धारदार पट्टी बन जाती है जिसका चाकू की तरह प्रयोग किया जा सकता है, या उनसे एक तरह की छेनियां बन जाती है जिनसे हड्डी, सींग, हाथी दांत या लकड़ी को उकेरा जा सकता है। विद्यार्थियों, इस प्रकार हमने इस पाठ के महत्वपूर्ण प्रश्नों को किया है। ये सभी प्रश्न आपके लिए बहुत उपयोगी होंगे। शीघ्र ही नए पाठ के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।